इस श्रीदेट delve है जी असलावलैकुम बहुत यसान सवाल है कहते है कि जी वाट्र पिर कहता है परसंट फिर कहता है ऑफ फिर कहता है फ्रकैथा array इस और पिर कहता है जी तो ठीक है और off का मतलब होता है times यानि multiply और 500 की value 500 ही रहेगी इस का मतलब होता है is equal to और g की value unknown है तो so g ही के रहेगा यह as a variable रहेगा ठीक है so आपने निकालना है what percent निकालना है तो what आप से पूछे तो आपने x की value निकालनी है so यहाँ पर अब आपके पास बन जाएगा x percent times 500 is equal to g और percent का मतलब मैंने भी आपको बताया है कि जहाँ भी percentages का मतलब है divided by 100 so x divided by 100 times 500 is equal to g तो इस trick से आप इसको solve कर सकते हैं और 00 से कट जाएगा 00 से कट जाएगा then x times 5 is equal to g और x इतरी खड़े रहेगा तो 5 उदर जाकर दिवाइड हो जाएगा तो it's g by 5 ठीक है let's